Hello guys, welcome to Unacademy. मैं हूं Aniket Aggarwal एंड आज हम बात करने वाले हैं एक बहुत इंपॉर्टेंट जी एस थ्री के टॉपिक की, जो कि है Sixth Mass Extinction. तो हमें सिलेबस में ये डायरेक्टली क्वेश्चन पूछा जा सकता है और पहले भी एक बार मास एक्सटिंक्शन पे क्वेश्चंस आए हुए हैं, तो ये ऑटोमेटिकली इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो हमें पता होना चाहिए कि Sixth Mass Extinction क्या है, एंथ्रोपोसीन एक्सटिंक्शन क्या है, क्या इसके कॉजेज़ हैं और किस तरह से ये जो चीज़ है ये ऑपरेट करती है और इसमें क्या कुछ हम मिटिगेशन के लिए कर सकते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि आप इस वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए एंड शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ। सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को, साथ ही इस बेल आइकन को भी दबाइए ताकि आपको रेगुलर अपडेट्स जो Unacademy के आर्टिकुलेट चैनल की हैं वो मिलती रहें। साथ ही मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा Unacademy प्लस के बारे में, जिसके अंदर आप एक ही सब्सक्रिप्शन से बहुत सारे courses की वीडियोस, लेक्चर्स जो हैं वो देख सकते हो और आप अपनी तैयारी घर बैठे-बैठे कर सकते हो। इसके अंदर हमारे पास कई सारे प्लान्स हैं, वन मंथ का प्लान है, थ्री मंथ्स का प्लान है, सिक्स मंथ्स का प्लान है, एक साल का और दो साल के भी प्लान्स हैं। सबसे ज़्यादा फ़ायदा आपको दो साल के प्लान में होता है क्योंकि इसके अंदर आपको सेवेंटी फाइव परसेंट तक ऑफ मिल जाता है एंड आपको टेन परसेंट एक्स्ट्रा डिस्काउंट मिल जाएगा using the code A N I seven. तो आपका टोटल अमाउंट दो साल का बनता है फोर्टी थ्री थाउजेंड टू हंड्रेड, जो किसी भी ऑफलाइन कोचिंग से बहुत ज़्यादा कम है एंड आपको काफ़ी अच्छे वीडियोस इसमें देखने को मिलते हैं। प्लस इसके बहुत सारे और भी फ़ायदे हैं जो हम लेक्चर के एंड में डिस्कस करेंगे। You should also join our Telegram channels. तो आप लोगों को हमारे Telegram चैनल्स को भी ज्वाइन करना चाहिए जिससे कि आपकी यूपीएससी की तैयारी अच्छे से हो सके, क्योंकि आपको इसमें रेगुलर अपडेट्स मिल जाएंगे, PDF फाइल्स मिल जाएंगी और अन्य रिसोर्सेज जो भी आपके एग्जाम से संबंधित हैं वो सारे के सारे यहाँ पे डाल दिए जाते हैं। तो आपको डिस्क्रिप्शन में भी इसका लिंक मिल जाएगा। तो ये Unacademy Articulate का Telegram चैनल है। इसके अलावा ये मेरा पर्सनल डिस्कशन ग्रुप है स्टडी टाइम वाई टी, आप इसे सर्च करेंगे तो Telegram पे आ जाएगा। इसके अंदर आपके कोई भी सवाल जवाब हो तो वो आपको सभी एड्रेस किए जाते हैं। एंड ये मेरा अनिकेत सर के नाम से Telegram चैनल है जिसपे मेरी और जो अपडेट्स हैं वो आती रहती हैं, तो आपको इसको भी ज्वाइन कर लेना चाहिए। ऑफकोर्स ये सब फ्री है। So recently the researchers have observed that ongoing sixth mass extinction is one of the most serious environmental threat to the existence of civilization. तो अभी रिसर्चर्स ने कहा है कि जो अभी Sixth Mass Extinction है ये स्टार्ट हो चुकी है, it is already started and ये सबसे ज़्यादा खतरनाक होने वाली है extinction of existence of civilization, humans के लिए भी काफ़ी ज़्यादा खतरनाक होने वाली है and it is the most serious environmental threat. Mass extinction refers to a substantial increase in the degree of extinction or when the earth loses more than three quarters of its species in a geologically short period of time. तो मास एक्सटिंक्शन का मतलब क्या होता है? सो मास एक्सटिंक्शन वो फिनोमेना है जिसमें अर्थ के ऊपर बहुत ज़्यादा जो एनिमल्स हैं, प्लांट्स हैं, उनकी एक्सटिंक्शन हो जाती है, उनका खात्मा हो जाता है और More than three quarters of species जो है वो ख़त्म हो जाती है और थोड़े से पॉइंट ऑफ टाइम पे ही ऐसी ख़त्म हो जाती है। वो कोई भूगोलीय घटना हो सकती है, कोई नेचुरल फिनोमिना हो सकता है या कुछ भी ऐसा हो सकता है। तो इंपॉर्टेंट टर्म है थ्री फोर्थ। थ्री फोर्थ अगर आपकी जो स्पीशीज़ है, जो लिविंग बींग्स हैं वो ख़त्म हो रहे हैं यहाँ पे, तो वो मास एक्सटिंक्शन की कैटेगरी में आएगा। Since life first evolved on the planet, a short geological period of time is defined as less than 2.8 million years ago. So यहाँ पे हमें बताया जा रहा है कि जो शॉर्ट जियोलॉजिकल टाइम है उसको हम 2.8 मिलियन ईयर्स लगा के चलते हैं। फर्स्ट Mass Extinction कब हुआ था? ये हुआ था end of Ordovician era. Ordovician era था ये। ये four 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 triple four million years, एक मिलियन के अंदर दस लाख होते हैं, तो चार सौ चौवालीस इंटू टेन लाख, यानी कि चार हज़ार साल, चार हज़ार लाख साल पहले की ये घटना है। ओके, उसके बाद इस पे 86% जो स्पीशीज़ थी प्लांट्स और एनिमल्स की वो ख़त्म हो गई थी। और इसका मेन कॉज क्या था जो अब तक हम पता लगा पाए हैं वो है severe ice age that lowered the sea levels and possibly triggered an upliftment of Appalachian mountains. ये नॉर्थ अमेरिका के अंदर है एपलेशियन माउंटेन्स। एंड इसके कारण क्या हुआ कि नई सिलिकोकेट रॉक्स आ गई जिन्होंने सी ओ टू को सक कर लिया, और सी ओ टू सक होने से क्या हो गया कि ओवरऑल जो आपका टेम्परेचर है पूरे वर्ल्ड का वो कम होने लगा, क्योंकि हमें पता है कि सी ओ टू क्या है, एक किस्म से ग्रीन हाउस गैस है, तो ये एक ब्लैंकेट क्रिएट करती है। और एज अ ब्लैंकेट ये क्या करती है, ये ब्लैंकेट की तरह से सपोज ये ब्लैंकेट हो गया तो ये अर्थ की हीट को एस्केप नहीं होने देता, तो जो टेम्परेचर है उसको मेंटेन करके रखते है, एक वार्मथ देती है। अब अभी क्या हो रहा है प्रेजेंट सिनेरियो में, सी ओ टू का इमिशन ज़्यादा हो रहा है तो फिर टेम्परेचर ज़्यादा बढ़ रहा है, तो वो अलग प्रॉब्लम है, ये अलग प्रॉब्लम है। तो इस टाइम पे एपलेशियन माउंटेन्स जो थे वो ऊपर हुए, कुछ ऐसा हुआ, आइस एज आ गई और सी लेवल से जो थे वो कम होने लग गए। <clears throat> तो एपलेशियन माउंटेन्स जो नॉर्थ अमेरिका के ईस्टर्न साइड पे हैं, जहाँ पे आपका बाकी का यूरोप लगता है, सो उस साइड पे हैं, तो वहाँ पर ये जो माउंटेन्स ऊपर की तरफ आए तो यहाँ पे सिलिकेट रॉक्स थी जिन्होंने सी ओ टू को सक कर लिया एटमॉस्फेयर में से, और पूरा का पूरा जो प्लानट है वो चिल हो गया, वो ठंडा हो गया। फिर जो सेकंड Mass Extinction हुआ वो डेवोनियन एरा के अंदर हुआ, 383 से 359 मिलियन ईयर्स अगो, एंड इसमें 75% जो स्पीशीज़ थी वो ख़त्म हो गई। इसमें कहा जाता है कि with the emergence of land plants their deep roots stir up the earth, releasing nutrients into the ocean. This might have triggered the algae blooms which sucked up the oxygen out of water, suffocating bottom dwellers like trilobites. तो बेसिकली आज भी हम पढ़ते हैं डेथ ऑफ लेक का कंसेप्ट।
तो मैंने ये आपको एनवायरनमेंट के क्रैश कोर्स में भी कराया हुआ है, तो आप यहाँ पे जा सकते हो और मैं आपको वहाँ पे लिंक प्रोवाइड कर दूंगा। सो, उसके अंदर क्या होता है कि बहुत सारे न्यूट्रिएंट जो नए प्लांट्स आए उन्होंने रीट्स डीप की, रीट्स डीप, रूट्स डीप की, रूट्स डीप करने से क्या हुआ, न्यूट्रिएंट्स रिलीज हुए एयर में और ओशन में। ओशन के अंदर जो न्यूट्रिएंट्स गए उससे क्या हुआ, एल्गे को बहुत ज़्यादा खाना मिल गया, एल्गे को एनरिचमेंट मिली, उससे वो फैलता गया और धीरे धीरे एक कोटिंग क्रिएट होगी लेक के ऊपर। तो इस तरह से एक एल्गे की कोटिंग क्रिएट होगी। अब इस कोटिंग ने जो आपकी सनलाइट है उसको अंदर जाने से रोक दिया, तो जो नीचे वाले प्लांट्स थे उनको सनलाइट नहीं मिल रही, प्लस ऑक्सीजन भी कम होगी, ऑक्सीजन नहीं नहीं मिल पा रही, ऑक्सीजन नहीं नहीं मिल पा रही तो जो प्रेजेंट ऑक्सीजन है उसके लिए लड़ाई होनी शुरू होगी। तो वेरियस जो एनिमल्स और प्लांट्स है वो कम्पीट करेंगे लिमिटेड ऑक्सीजन के लिए और धीरे धीरे सब मर जाएंगे। थर्ड Mass Extinction कब हुई थी? पेर्मी, पेर्मियन एरा के अंदर and 252 million years ago. इसमें 96% स्पीशी लॉस्ट हो गया था और इसमें हुआ था एरप्शन हुआ था एक वोल्केनो का साइबेरिया में, जिसने CO2 को बहुत ज़्यादा एटमॉस्फेयर में छोड़ दिया था एंड धीरे धीरे जो बैक्टीरियाज थे उन्होंने मीथेन के साथ रिएक्ट किया और जो ग्रीन हाउस गैसेज हैं वो रिलीज़ की। तो पोटेंशियली माना जाता है कि अर्थ का टेम्परेचर बहुत बढ़ गया, ग्लोबल टेम्परेचर बढ़ गया और ओशियंस जो थे वो एसिडिक हो गए और उससे जो पॉइजनस गैसेज हैं वो रिलीज़ होने लगी और लाइफ ख़त्म होने लग गई। फिर फोर्थ Mass Extinction जो है वो टेरासिक एरा के एंड में हुआ। ये लगभग दो मिलियन ईयर्स अगो की बात है, पुरानी बात है और इसमें 80% जो स्पीशीज़ है वो लॉस हो गई थी और इसका अब तक कोई भी क्लियर कट कॉज नहीं पता है हमें। हालांकि कुछ लोग कहते हैं कि उस टाइम पे कोई एस्टेरॉयड गिरा होगा, क्रेटर्स हमें मिलते हैं एंड ऑल, तो ये चीज़ें देखने वाली हैं कि, लेकिन हमारे पास फैक्चुअली कुछ भी अभी नहीं पता। फिफ्थ Mass Extinction जो है ये क्रिटेशियस एरा के अंदर हुआ 66 मिलियन ईयर्स अगो और इसमें भी 76% जो लाइफ थी, स्पीशीज़ थी वो ख़त्म हो गई। इसके अंदर वॉल्केनिक एक्टिविटी हुई और क्लाइमेट चेंज हुआ, प्लस एस्टेरॉयड जो थे वो भी कहीं ना कहीं गिरे, तो इससे जो है जो एरिया है वो पूरा ख़त्म हो गया, प्लस जो स्पीशीज़ हैं वो मरने लगी क्योंकि क्लाइमेटिक कंडीशंस में चेंजेस आए। अब जो फाइव मास एक्सटिंक्शंस हैं ये हर बार 70% जो प्रजातियां हैं उनको ख़त्म कर रही हैं। इन सभी के अंदर जो कॉमन चीज़ें थी वो थी एनवायरनमेंट का डिग्रेडेशन, चाहे वो वोल्केनो से हुआ हो, चाहे वो ऑक्सीजन की कमी से हुआ हो, चाहे वो आइस एज से हुआ, चाहे वो एस्टेरॉयड से हुआ, पर किसी ना किसी तरीके से एनवायरनमेंट में ऑल्टरेशन आया। और इसके बाद एक और जो चीज़ हुई वो लगा कि हमें लाखों साल लगे दोबारा से स्पीशीज़ को रीबिल्ड करने में एंड उस लाखों साल के बाद फिर से कुछ हो गया। तो कहीं ना कहीं ये साइकिल रिपीट हो रही है, लेकिन इसके अंदर अब तक कॉमन क्या था कि ह्यूमंस इन्वॉल्व नहीं थे। अब जो सिक्स्थ Mass Extinction है इसका जो मेजर कॉज है वो ह्यूमंस हैं, तो ये ह्यूमन कॉज्ड एक्सटिंक्शन है और ये इसका जो इमीडिएट आप इफेक्ट देख रहे हो वो है climatic destruction, environmental pollution, climate change, ये सब चीज़ें, और इसीलिए हम इसको एंथ्रोपोसीन एक्सटिंक्शन भी कहते हैं। तो ये आपको याद रखना है कि सिक्स्थ Mass Extinction को ही हम एंथ्रोपोसीन एक्सटिंक्शन कहते हैं। और इसके अंदर कहा जा रहा है कि सिर्फ 2% ही स्पीशीज़ बचेंगी और बाकी सब जो है वो लुप्त होती जा रही हैं और काफ़ी सारे लुप्त जो हैं वो ऑलरेडी लुप्त हो चुकी हैं। इसका जो मेन आपने फ़र्क देखा, अभी हम आगे बढ़ेंगे।
जो मेन सबसे ज़्यादा इफेक्ट पड़ा वो अमेरिकन कॉन्टिनेंट्स पे पड़ा। तो जब कोलंबस ने अमेरिका को ढूंढा, न्यू वर्ल्ड को ढूंढा, तो वो अपने साथ बहुत सारी बीमारियाँ, बहुत सारे प्लांट्स, बहुत सारे एनिमल्स ऐसे लेके गया जो कि न्यू वर्ल्ड में यानी कि अमेरिकन कॉन्टिनेंट, नॉर्थ अमेरिका और साउथ अमेरिका में नहीं पाए जाते थे। तो इससे हुआ क्या कि ये सब के सब लोग संक्रमित हो गए, यहाँ के एनिमल संक्रमित हो गए, यहाँ के जो प्लांट्स और एनिमल्स का जो नेचुरल हैबिटेट था, इंसानों का नेचुरल हैबिटेट था, वो ख़त्म हो गया। और यहाँ पे जैसे हम देखते हैं कि ह्यूमन पॉपुलेशन में तो ड्रास्टिक डिक्लाइन आया, 90% कहा जाता है कि अमेरिकन जो एक्चुअल अमेरिकन थे, जो रेड इंडियंस कहा जाता है जिनको नेटिव अमेरिकन कहते हैं, वो सारे के सारे मारे गए। तो सिमिलरली इनका प्लांट और बायोडाइवर्सिटी लॉस भी उतना ही हुआ। It is described as most serious environmental problems is the loss of species will be permanent. और इसके अंदर एक और चीज़ है कि जो भी स्पीशीज़ खत्म हो रही है वो परमानेंटली खत्म हो रही है, मतलब कि वो स्पीशीज़ का एक भी जानवर नहीं बच रहा जिससे कि हम रीजनरेट कर सकें या वो रिप्रोड्यूस कर सकें। The loss of species as an occurring has been occurring since human ancestors developed agriculture over 11,000 years ago. तो जब से हमने खेती करना शुरू किया 11,000 years ago, तब से ही प्रॉब्लम जी थी वो स्टार्ट होने लगी। और जैसे जैसे ह्यूमंस की पॉपुलेशन बढ़ती गई, 1 मिलियन यानी कि सिर्फ 10 लाख से हम लोग हो गए 750 करोड़, 770 करोड़। तो उससे पॉपुलेशन कहाँ 10 लाख थी, तो इससे जो डैमेज हुआ एग्रीकल्चर का, फॉरेस्ट का, एनवायरनमेंट का, वो इसका मेजर कॉज है। The study analyzed that 29,400 species of terrestrial vertebrates, यानी कि जिनके पास कमर की हड्डी होती है, concluded that over 515 of them are near extinction. इनमें से 1515 स्पीशीज़ ऐसी हैं जो ख़त्म होने वाली हैं और ये जो मैक्सिमम है साउथ अमेरिका के अंदर है। तो हमने देखा था कि साउथ अमेरिका के अंदर सबसे पहले जो स्पेनिश हैं उन्होंने कब्जा करा था, तो उसी टाइम से इनका जो डिग्रेडेशन है वो शुरू हो गया था, इनका जो पतन है वो शुरू हो गया था। और साउथ अमेरिका में 30% आज भी जो नियर एक्सटिंक्शन स्पीशीज़ हैं वो हैं। उसके बाद ओशियाना यानी कि ऑस्ट्रेलिया वाले रीजन में 21% है, एशिया में 21% है एंड अफ्रीका में 16% स्पीशीज़ ऐसी हैं जो ख़त्म हो रही हैं। It has also observed that the disappearance of these population have been occurring since 1800। तो 1800 से ये जो डिसअपियरेंस है ये काफ़ी तेज़ी से बढ़ती जा रही है, ग्रेव रेट से बढ़ती जा रही है। और इसी के बाद हम देख रहे हैं कि ह्यूमन पॉपुलेशन भी काफ़ी ज़्यादा बढ़ रही है। The extinction of species cause tangible impact such as the form of loss of crop pollination and water purification. इससे हमारे पानी जो हम पीते हैं और जो क्रॉप्स की पॉलिनेशन होती है जिसके थ्रू क्रॉप्स रिप्रोड्यूस करती हैं, तो क्रॉप्स पॉलिनेशन पे भी असर हुआ है। And if a species has specific function in an ecosystem, the loss can lead to consequences for other species impacting the food chain. और अगर कोई ऐसी स्पीशीज़ है जिसका कोई ऑल्टरनेटिव नहीं है और वो की स्पीशीज़ है अपनी फूड चेन की, तो उससे हमारे ओवरऑल फूड चेन के ऊपर भी इफेक्ट पड़ेगा। और पॉलिनेशन भी बहुत इंपॉर्टेंट है, जैसे बीज के बारे में बताया जा रहा था कि अगर मधुमक्खियां खत्म हो जाती हैं तो प्लांट्स पॉलिनेट नहीं कर पाएंगे, प्लांट्स पॉलिनेट नहीं करेंगे तो प्लांट्स के अंदर जो रिप्रोडक्शन है one plant to other plant वो पॉसिबल नहीं होगी, क्योंकि जो पॉलन ग्रेन्स हैं वो बीज के थ्रू ही बीज के पैरों के अंदर चिपकते हैं and then they get transfer to the other female plants and उसके बाद जो रिप्रोडक्शन है, जो सीड है वो बनता है प्लांट का, जो फ्रूट है वो बनता है प्लांट का, तो वो सारी की सारा जो प्रोसेस है वो बंद हो जाएगा।
When the number of individuals in a population or species drops too low, its contribution to the ecosystem functions as services uh, became unimportant. तो अगेन जैसे जैसे किसी स्पीशीज़ की पॉपुलेशन कम होती रहती है उसकी वैल्यू भी डिक्रीज होती रहती है एंड अल्टीमेटली वो किसी ना किसी का प्रे बन जाएगा और वो ख़त्म हो जाएगा और उस टाइम तो हमें नहीं पता चलेगा, लेकिन बाद में वो ओवरऑल फूड चेन को अफेक्ट करेगा, ओवरऑल एनवायरनमेंट को अफेक्ट करेगा, जैसे हमने बीज का एग्जाम्पल देखा। The effect of the extinction are expected to worsen the genetic and cultural variability which would change the entire ecosystem. तो इससे हमारी जो जेनेटिक्स हैं और जो कल्चरल वेरिएबिलिटी है उससे भी काफ़ी फ़र्क पड़ेगा एक्सटिंक्शन होने से किसी भी स्पीशीज़ के। When the genetically variability and resilience is reduced, its contribution to human welfare may be lost. और ह्यूमंस के लिए भी काफ़ी नुकसानदायक चीज़ होगी। सो ओवरऑल कंक्लूजन यही है कि हमें एनवायरनमेंट को प्रोटेक्ट करना चाहिए और we should take steps कि हम ह्यूमन पॉपुलेशन को कंट्रोल कर सकें, specially in the countries like India and China. और चाइना ने तो फिर भी कंट्रोल कर रखा है, तो मेनली इंडिया। प्लस हमें ये भी देखना पड़ेगा कि जो हंटिंग वगैरह करते हैं, आज भी हम वाइल्ड एनिमल्स की या रेयर एनिमल्स की, अभी जैसे कोविड नाइन्टीन का पैंडमिक हुआ तो हमें पता चला कि चाइना के अंदर बहुत सारे वाइल्ड एनिमल्स जो हैं या रेयर एनिमल्स जो हैं उनको ह्यूमन कंजम्पशन के लिए फूड की तरह या मेडिसिन की तरह जो है दिया जाता है। सो उससे क्या होता है कि इन जो एनिमल्स हैं ये पहले ही रेयर हैं, बहुत कम इनकी जो है स्पीशीज़ बची हैं और ये रिप्रोड्यूस बहुत स्लो करते हैं। जो ये स्पेशल वाइल्ड एनिमल्स होते हैं बहुत कम रिप्रोडक्शन होती है इनकी, बहुत कम फर्टिलिटी रेट होता है, तो ये जो है पूरी तरह से लुप्त हो जाएंगे, पूरी तरह से ख़त्म हो जाएंगे। तो हमें इन चीज़ों पे भी चेक करना चाहिए कि जो नेचुरल हैबिटेट है इनका वो डिस्ट्रॉय ना हो और हर एक कंट्री स्टेप्स ले ताकि इनकी जो बायोडाइवर्सिटी है उसे बचाया जा सके। अदरवाइज़ आपकी प्लांट्स की प्रोडक्शन जो है वो ख़त्म हो जाएगी, आपका इन्वायरमेंटल जो सिचुएशन है वो डिग्रेड हो जाएगी। और अगर बीज वाली जैसे प्रॉब्लम हमने डिस्कस की, तो अगर इस तरह से क्रॉप्स की जो रिप्रोडक्शन है वो डिक्रीज़ होगी तो ड्रॉट जैसे एरियाज़ भी हो सकते हैं। पानी का इम्पैक्ट हो गया तो अगेन रेन्स इफेक्ट होंगी, रेन्स इफेक्ट होगी तो फिर से ड्रॉट वाला एरिया जो है वो पनप सकता है और अल्टीमेटली डिजीजेज भी आ सकते हैं और, और बहुत सारी तरह की प्रॉब्लम्स आ सकती है जिससे कि फूड सिक्योरिटी से, हंगर से भी लोग मर जाएंगे। So it is an overall very important topic और ये आपको बहुत सारे फॉडर पॉइंट्स भी देता है आपके एसेज के लिए और अदर जनरल टॉपिक्स के लिए। तो जी एस थ्री का ये पार्ट है। तो चलिए अब आखिर में देख लेते हैं कि हम आपको बार बार कहते हैं आपको अनअकैडमी प्लस ज्वाइन करना चाहिए, तो क्यों ज्वाइन करना चाहिए, क्या रीजंस हैं जिसके लिए हम आपको कहते हैं कि अनअकैडमी प्लस किसी ऑफलाइन कोचिंग से बेटर है। तो देखिए, सबसे पहली जो चीज़ है वो है कि आप अपने favourite टीचर से सीख सकते हैं। तो इसके अंदर कोई टीचर्स के ऊपर बंदिश नहीं है। बहुत बार ऐसा होता है कि आप ऑफलाइन कोचिंग में जाते हैं और आपको वहाँ पे पॉलिटी पढ़ाने वाले सर जो हैं वो अच्छे लगते हैं और उनका पॉलिटी आपको समझ में भी आता है, लेकिन हो सकता है इकोनॉमिक्स या हिस्ट्री या कोई और सब्जेक्ट है जो आपको नहीं समझ में आता या आप उन टीचर से नहीं समझना चाहते, किसी और टीचर से पढ़ना चाहते हैं, तो उस केस में आपको एक्स्ट्रा खर्चा करना पड़ता है, कहीं और जाना पड़ता है। लेकिन Unacademy प्लस में ऐसा नहीं है, आपको जिस भी टीचर से जो सब्जेक्ट समझ में आता है आप उससे वो पढ़ सकते हैं। तो आपने ए सब ए टीचर से सपोज कीजिए पॉलिटी पढ़ा, आपको अच्छा लगा, लेकिन ए टीचर का ज्योग्राफी आपको अच्छा नहीं लगा तो आप किसी और बी टीचर के पास जाकर भी उस सब्जेक्ट को पढ़ सकते हैं और उसमें कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है कि आप कितनी मर्जी बार Teachers को स्विच कर सकते हैं। अपने हिसाब से जो आपको बेस्ट कॉम्बिनेशन ऑफ Teachers लगता है आप उनके जो लेक्चर्स हैं वो देख सकते हैं और अपना सिलेबस घर बैठे बैठे आराम से पूरा कर सकते हैं। सेकंड, यहाँ पे आपको dedicated डाउट क्लियरिंग सेशंस मिलते हैं, तो यानी कि आपके सारे डाउट्स जो हैं वो टू द पॉइंट बिल्कुल साथ के साथ ही निपटारा कर दिया जाता है। तो निप इन द बड हो जाता है ताकि कोई भी डाउट ऐसा ना हो जो लिंगर ऑन करता रहे और बाद में आपको प्रॉब्लम क्रिएट करे, रिवीजन के टाइम पे आपको प्रॉब्लम आए, तो आपके सारे डाउट्स को स्पेसिफिक सेशंस के अंदर कम्प्लीटली कवर कर दिया जाता है। अगेन, जो बहुत बार आपकी ऑफलाइन क्लासेस हैं उसमें ऐसा नहीं हो पाता क्योंकि बच्चे बहुत ज़्यादा होते हैं, लेकिन यहाँ पे ऐसा कुछ नहीं है। यहाँ पे आपका क्लियरिंग डाउट सेशन चलता रहेगा, आपके डाउट्स जो हैं वो क्लियर होते रहेंगे। उसके बाद आपको एक ही सब्सक्रिप्शन के अंदर मल्टीपल जो courses हैं वो मिल जाते हैं और आपको Unlimited Access मिल जाता है पूरी Unacademy लाइब्रेरी का। तो सपोज़ कीजिए आप पीसीएस की भी तैयारी कर रहे हैं एंड आईएएस की भी तैयारी कर रहे हैं। अब आईएएस के बीच में आपके यूपी पीसीएस का एग्जाम निकल आता है, तो उस टाइम पे आपको यूपी पीसीएस के लिए कोई स्पेसिफिक courses देखने हैं, स्पेसिफिक लेक्चर्स देखने हैं, तो आप वो भी इसी सब्सक्रिप्शन के अंदर देख सकते हैं। तो एक ही सब्सक्रिप्शन आपको अलग अलग एग्जाम्स की तैयारी बेसिकली करा रही है, तो एक ही सब्सक्रिप्शन से आपको बहुत कुछ मिल जाता है। तो अगेन, अगर आप अच्छे से इसका फ़ायदा उठाएं तो आप मल्टीपल एग्जाम्स भी क्रैक कर सकते हैं और जो आपकी बेस्ट जो आपको जॉब लगती है आप उसको रख सकते हैं। तो एक ही सब्सक्रिप्शन में आपको बिना डबल पैसे खर्च किए आपकी अच्छे से सारी तैयारी हो जाती है। एंड अगेन घर बैठे बैठे, क्योंकि घर बैठे बैठे एक बहुत बड़ा कंफर्ट है और आपके बहुत सारे पैसे बचते हैं, क्योंकि आप देखिए अगर आप ऑफलाइन कोचिंग में जाते हैं तो आपका एक तो आने जाने का खर्चा लगता है उसमें, उसके बाद कई बार पार्किंग फ़ीस लगती है, उसके बाद अगर आप किसी दूर अपने आप गांव में रहते हैं या आपके शहर के आसपास कोई कोचिंग नहीं है तो आपको जाके रहना पड़ता है, उसमें आपका मंथली एक्सपेंडिचर बहुत बढ़ जाता है, आपका खाने का, रहने का और अन्य चीज़ों का खर्चा बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है, तो वो सारे के सारे आपके खर्चे इसमें दूर हो जाते हैं। उसके बाद यहाँ पे Real-time interaction है Teachers के साथ, तो ऐसा नहीं है कि वीडियोस चल रही हैं तो आप टीचर से बातचीत नहीं कर सकते या उनसे जुड़ नहीं सकते, बल्कि यहाँ पे आपका जो कनेक्ट है वो अच्छे से होता है। आप लाइव चैट के अंदर क्वेश्चंस पूछ सकते हैं, टीचर साथ के साथ आपको एक्सप्लेन कर सकते हैं। उसके बाद आप पर्सनलाइज doubt sessions ले सकते हैं जिसके अंदर आप टीचर से बात कर सकते हैं। तो Teachers के साथ आपका इंटरेक्शन जो है वो पूरा अच्छे से रहेगा, जैसे कि आपका ऑफलाइन क्लासेस में रहता है। तो आप इस चीज़ को तो बिल्कुल मन से निकाल दीजिए कि Teachers के साथ इंटरेक्शन नहीं हो पा रहा या डाउट्स जो है वो बच जा रहे हैं, डाउट्स क्लियर नहीं हो पा रहे। इसके अलावा आपको यहाँ पे Unlimited टेस्ट सीरीज़ मिलेगी। तो एग्जाम से पहले सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है कि आपने कितने टेस्ट किए, क्योंकि जितने टेस्ट किए और स्पेशली जो हम टेस्ट में गलत करते हैं चीज़ें वो हमें ज़रूर याद रह जाती हैं। तो इसलिए टेस्ट के अंदर की जो गलतियां हैं वो आपकी बार बार रिवाइज होंगी, तो आपको अलग से टेस्ट सीरीज़ के लिए कोई पेमेंट नहीं करना। इसके अंदर आपके Unlimited टेस्ट सीरीज़ रहेंगी जिसको आप ज्वाइन कर सकते हो।
इसके अलावा हर क्लास के आपको PDF notes मिलेंगे एंड PDF भी आपको दोनों तरह से मिलेंगे, एनोटेटेड और बिना एनोटेटेड। तो अगर प्लेन सपोज कीजिए आपने कोई एमसीक्यू का कोर्स लगाया और उसके अंदर आपने प्लेन PDF फाइल ले ली, तो आप बाद में उसको खुद से प्रैक्टिस कर सकते हो कि आपको कितने क्वेश्चंस याद हो गए एंड बाद में आप उसे अनएनोटेटेड जो एनोटेटेड है जिसमें टीचर्स ने आपको आंसर्स और रीजंस वहाँ कराए हैं उसके साथ मैच करके देख सकते हो कि आपकी रीजनिंग कितनी करेक्ट थी। तो इस तरीके से आपके एमसीक्यूज़ की प्रैक्टिस बहुत अच्छी हो जाती है। प्लस आपको जो थ्योरेटिकल चैप्टर्स हैं उनके भी हर एक चैप्टर के हर एक वीडियो के PDF notes दिए जाते हैं। इसके अलावा आपका फुल सिलेबस कवरेज होता है। बहुत बार बच्चे ऐसे भी होते हैं जो कहते हैं कि हमारा जो सिलेबस है वो अधूरा रह गया, सर ने एनसीईआरटीज नहीं कराई या कुछ नहीं कराया, कुछ ना कुछ किसी ना किसी कोचिंग पे कुछ रह जाता है। तो बहुत सारी कोचिंग्स जो है वो कंप्लीट भी करा देती हैं, लेकिन कुछ बच्चों का रह जाता है। लेकिन Unacademy पे आपको पूरा पाठ्यक्रम कराया जाएगा, पूरा सिलेबस आपका कवर किया जाएगा। एंड इसके अंदर एक और एडवांटेज है, वो ये है कि अगर आपको लगता है किसी टीचर ने कोई टॉपिक मिस कर दिया या कोई टॉपिक आपको ठीक से समझ नहीं आया, तो आप वो स्विच करके दूसरे टीचर का सेम टॉपिक सर्च कर सकते हो, देख सकते हो। उसके अंदर भी आपको कोई रोक नहीं है, कोई आपके एक्स्ट्रा चार्जेस नहीं है। एंड लास्टली आप सभी वीडियोस को डाउनलोड कर सकते हो और ऑफलाइन भी देख सकते हो। ये अगेन बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, स्पेशली उन लोगों के लिए जो कि किसी रिमोट एरिया में रहते हैं या फिर किसी भी रीज़न से वहाँ पे इंटरनेट की रिसेप्शन अच्छी नहीं आती। जैसे सपोज करो अभी साइक्लोन वगैरह आ गया था, तो इंटरनेट रिसेप्शन जो थी बहुत सारे एरियाज़ में इंडिया में, वो कोस्टल एरियाज़ की तरफ वो काफ़ी ज़्यादा डाउन हो गई थी। उस केस में अगर आपने सब कुछ डाउनलोड करके रखा हुआ है तो आपका सिलेबस, आपकी पढ़ाई नहीं रुकती और आप साथ के साथ उन चीज़ों को रिवाइज़ कर सकते हो, उन चीज़ों को देख सकते हो और आपका जो पढ़ाई का नुकसान है वो कहीं ना कहीं अवॉइड हो जाता है। प्लस आपका डाटा भी बचता है। तो अगेन क्योंकि आप बार बार अगर चलाओगे तो आपका डाटा यूज़ होगा, तो उस केस के अंदर आप एक बार ऑफलाइन सेव करके रख लोगे तो उसे जितनी मर्जी बात आप रिपीट पे चला सकते हो और ऑफलाइन सारी की सारी वीडियोज़ को देख सकते हो। तो ये अगेन एक बहुत बड़ा एडवांटेज होता है। तो ये कुछ एडवांटेजेस मैंने बताया आपको क्यों ज्वाइन करना चाहिए Unacademy प्लस। अगर आपको लगता है कि Unacademy प्लस का सब्सक्रिप्शन अच्छा है, आप हमारी वीडियोस देखते हो, हमारी क्वालिटी देखते हो, तो आप ज्वाइन करेंगे तो आपको टेन परसेंट एक्स्ट्रा डिस्काउंट मिल जाएगा using the code A N I seven. तो इस कोड से आपको टेन परसेंट एक्स्ट्रा डिस्काउंट मिल जाएगा, तो आपका जो नेट अमाउंट है वो काफ़ी कम आ जाता है। और मैंने आपको शुरू में भी जैसा बताया था, अगर आप दो साल का सब्सक्रिप्शन इकट्ठे ले लेते हो तो आपको सेवेंटी फाइव परसेंट तक डिस्काउंट मिल रहा है और plus ten percent extra discount भी मिल रहा है using the code A N I seven. तो अगेन ये बहुत अच्छी डील है अगर आप किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हो। सो आई होप आपको वीडियो अच्छा लगा होगा, इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। Thank you for watching this video and have a nice day.